हलो फ्रेंड्स वेल्कॉम टू मैं चैनल हम साड़ी के उपर मैं भी ơi क्वा देंकैं साड़ी केवाद मीजी नहीं होता है मैंहीं ढ़ी होता है जैसे यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ घर पे यह हाथ के उपर हाथ से पिको कैसे करते हैं तो यहाँ पे मैंने यह इसको सीधा पहले आपको कट करना है जैसे यहाँ पे जो साड़ी का पल्लू होता है या किनारी होती है जो भी हो इसे हमें पहले सीधा कट करना है इस तरह से सीधा पूरा हमें कट करना है इस तरह से हमें पूरा सीधा कट करना है अब यहां पर हमें उल्टी और सीधी साइड देखनी है अब यहां पर हमारी यह उल्टी साइड है और यह जो है यह सीधी साइड है अब यहां पर हमने पानी लिया है थोड़ा सा इसको क्या करेंगे हाथ से इसको पानी से हलका सा इसको फोल्ड करेंगे झैसे यहां पर हमें इसको हलके हट से इसको फोल्ड करना है यह देखिए यहाँ पर हमने इसको फोल्ड किया है फोल्ड करने के बाद यहाँ पर हमने यह सुई में दागा लिया है अब यहाँ पर हमें क्या करना है पहले हमें इसको पक्का करना है किनारी पर हमें पहले पक्का करना है इस तरह से हमें इसको पक्का कर लेते हैं यह देखिए यहां पर हमें इसको पक्का करना है यह देखिए यहां पर हमने इसको पक्का किया है अब यहां पर हमने यह किनारी पर पक्का किया है पक्का करने के बाद इस तरह से हम इसको फोल्ड करेंगे और यहां पर हमें क्या करना है थोड़ा सा तिर्चा इस तरह से सुई को लेना है वापिस इस तरह से सुई को थोड़ा सा तीर्चा ले लेते हैं यह देखिए यहाँ पर हमें इसको इस तरह से फोल्ड करना है और तीर्चा जो है इस तरह से हम फोल्ड करेंगे यह देखिए यहाँ पर हमारा यह हलका हद से आपको तीर्चा सुई को हमें तीर्चा लेना है इस तरह से हम इसको फोल्ड करेंगे थोड़ा-थोड़ा वृचस थार इस तरह से हम घर पे बैठ़के अपने साडिके पल्ल को जैसे नीचे के साइड में यह लगाते हैं थो इसके लिए भी हम नीचे के साइड से भी यह फॉल भी लगा है है और घर पर यहां जैसे पी को जो है वो कर सकते हैं यह देखे यहां पर हम हैं इसको इस तरह से लेना है मैं अब शहकловolenण के नहों को यह द एक हिले को इससे पर एक ट्षिफ मेर फोल्ड करना है कि और इसे हमें हलका सा देशा तीरचा सुई को तिरचा लेना है यह देखें पूरे पल्लू के उपर हमें इस तरह से इसको फेले थोड़ा सा फोल्ड करना है और इसे इस तरह से तिर्चा लेना है तो अब घर पे यह पीको जो है वो अब बना सकते हैं पूरे पल्लू के उपर हमें इस तरह से यह पीको करना है यहाँ पे मैंने यह पीको कैसे करना है यह मैंने दिखाया है इस तरह से यहाँ पे हमने इसको पीको करके आपको दिखाया है तो आपको घर पे ही साड़ी के उपर जो पल्लू के उपर जो पीको करते हैं तो हाथ से आप इस तरह से कर सकते हैं तो इहाँ मैंने मुझे पूरे पलो के उपर यह हाथ से पीको करना है तो इहाँ प्रीमिने आप को थोड़ा सा सेंप्ल मतलब सीखने के लिए आपको दिखाया है कि घरपर ही हम हाथ से पीको कैसे करते हैं तो अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यू फर वाचिंग इस वीडियो यह दिखिए, यहाँ पर हमने इसको पीको करके दिखाया है